हिर्या मत नानंगी करो सभा में जेटी उल्हाने हो जांगे लोग नानंगी करो सभा में जेटी उल्हाने हो जांगे और कहने लगी चंदाल चोकडी के सामने सभा में लोग नानंगी करो सभा में लोग नानन जेटी उल्हाने हो जांगे चंदाल चोकडी के सामने सभा में लोग नान हो जांगे यही वात है वीड़ी जी क्या कहने उसका दो अबला के संग कौनी सभा में होती तंगी बेखेगा बाबा भी समि पोत बहुने कैसे नंगी देखेगा गोणाचारी बंधती कैसे तरह कलंगी देखेगा करदे सत्यानाश पती अरजुन अरधुंगी देखेगा करदे सत्यानाश पती अरधुंगी देखेगा गड़ा पापिटा खाली से यहां आपुछ पाणिया हो जांगे चट्टार चोकडी के सामी समे लोग मिरान हो जांगे चट्टार चोकडी के सामी समे लोग मिरान हो जांगे एल ज यह लते सकत्थунд हर्व रर हर्व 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 नियू कहने लगी वत्रोप्ती केरे जेट कुर्योधन अरे कुछ तो शरम कर अपनी बेटी समान इस द्रोप्ती को इन मर्दों से भरी सभा में तु लेकर के आया है पहली गल्दी तो तुने ये की है और दूसरा अपने छोटे भाई दुसासन उसको तुने आदेश दिया कि म इराची रहरन किया जाए अरे तुझे शरम आनी चाहिए और सभा को भी कहने लगती है कि आज इस भरी सभा में एक से एक महापुरुष व्यक्ति एक से विद्वान व्यक्ति बेटा है लेकिन क्या किसी को दिखाई नहीं देता सभी अंदे हो गए है और क्या कहने लगी सु सारी सभा चिप बैठी कैसा इन साप नहीं दे ख्या आज तै पहले पेटी नंगी करता बाप नहीं दे क्या प्यारा देवर भी में सेन्ड मने कद चिपचंप नहीं दे ख्या नकुल और सहतीव जिनों ने अपने आप नहीं देख्या हरा पसा सहरी उचड़ हो जा रहे हैं पसा सहरी उचड़ हो जा यहां पाग बसे रहो जांगे चंच दारे चौकडी के सामी सब लोग में राते हो जांगे पसारे चौकडी के सामी सब लोग में राते हो जांगे महारती से करण देखिरे हैं महारती से करण देखिरे हैं क्या बोलन की बंडु से हैं अंदे का अंधा एक सही क्या सारी सब अंधी से हैं लिना भाव के विकिली से मेरी इचत कितनी मंदी से आखिर मैं यू कहना पढ़ जा सब की आदत गंदी से आखिर मेरी कहना पढ़ जा सब की आदत गंदी से हिक करिके मेरी कहला मेरी कहला मेरी कहला जिंग दाने हो जांगे चंडाए चोकडी के सामी समय योग विरान हो जांगे कदना नंकी करो सब में चेट गुलाने हो जांगे चंडाए चोकडी के सामी समय योग विराने हो जांगे आए मिर जी लोग विराने हो जांगे आए मिर जांगे आए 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 तुझे तो बोलने का अधिकारी नहीं क्योंकि तुए नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं पांच पांच पत्रों की अर्धंगी है आए अगर तुझे रंडी भी कह करके बुलादूं तो इसमें भी कुछ बुरा नहीं करूंगा किस तरह से क्या कहती है दुरुपती अपने जेट दुरियों भूंते सुरिये रहता बता इस रागनी पर खुश होकर बड़े ही आधर्णिये भरतलाल जी भरतलाल पैनिवाल जी गहलम गाउं से 201 रुपे से पाटी का मान समान करते हैं तही देल से दनिवाद करते हैं भरत आये किस तरह से कहती है दुरुपती यूं कहने लगी मुझे रंडी और बद्य माहस्री बतावें रंडी और बद्य माहस्री बतावें पाकी सभी घरी ही बैठे मेरी सुनता नही रसुनता नही मेरी सुनता नही फुकारी कोई ही सब कानों हाट धरी ही बैठे दुरियो धन मने रान समझ मेरे पाचों पती मरे बैठे पीरू गोरी की किरपाते सुनता नहीं हो जांगे मक्ना नंगी करो सब में छे तुल्हान हो जांगे चंदाल चोखडी के सामी सब लोग विरान हो जांगे